प्रोडक्ट की सोशल लिस्टिंग किस तरह से करनी है ये मैं आपसे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। इस वीडियो में मैं बात करना चाहूँगा कि जो प्रोडक्ट का, किसी भी प्रोडक्ट का प्रॉफिट होता है वो उसकी सेलिंग, उसके selling number of selling units में नहीं होता, उसके प्रॉफिट में होता है। आपने उसके प्रॉफिट्स को किस तरह से ज़्यादा करना है, इसके लिए मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा, प्रोडक्ट के साइज टायर्स। कई बार ऐसा होता है कि आपकी कंपेटिटर की प्रोडक्ट किसी एक टायर में लाइक कर रही होती है, लेकिन उसमें डिफरेंट पैक साइज होते हैं या कुछ भी उसकी मॉडिफिकेशन इस तरह से हो सकती है कि आप उसका टायर चेंज कर सकते हैं। अगर वो लार्ज स्टैंडर्ड साइज में आ रही थी तो आप उसको स्मॉल स्टैंडर्ड साइज में कर सकते हैं, अगर वो स्मॉल ओवर साइज में आ रही थी तो आप उसको लार्ज स्टैंडर्ड साइज में कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल के लिए मैं आपको एक प्रोडक्ट दिखाता हूँ। मेरे पास एक क्लाइंट आया जो कैनिंग लिड सेल कर रहे थे, इसी तरह से उनकी पैकेजिंग थी और उनकी पैकेजिंग की जो डायमेंशन थी वो ऑलमोस्ट यही लार्ज स्टैंडर्ड साइज में आ रही थी। अब ये 24 कैनिंग लिड्स का पैक वो सेल कर रहे थे। मैं मैंने उनकी पैकेजिंग को मॉडिफाई इस तरह से किया कि इंस्टेड ऑफ 24 यूनिट्स हम इकट्ठे रखने के, मैंने उन्हें सिक्स सिक्स में डिवाइड कर दिया और ऊपर नीचे छः छः यूनिट्स रख दिए। उससे क्या हुआ कि उनकी जो ये विड्थ थी पैकेजिंग की वो ऑलमोस्ट वन बाई फोर टाइम्स हो गई, लाइक वो टू पॉइंट ज़ीरो फाइव से अगर अभी आप टू पॉइंट ज़ीरो वन पे देखें तो ऑलमोस्ट इसकी एफ एफ फ़ी जो पड़ी है वो three point four seven dollars पड़ी है। और जब हम इसको पॉइंट फाइव कर देते हैं तो ये टू पॉइंट सेवन डॉलर्स हो जाती है पर यूनिट। आपका जो मार्जिन जो आपको जो आपको डॉलर्स में बचता है वो ऑलमोस्ट पॉइंट सेवन फाइव डॉलर्स बचता है। आपने ये चीज़ ज़रूर मेंशन करनी है अपने क्लाइंट को कि हम अगर अपने पैकेजिंग को इस तरह से मॉडिफाई करते हैं या इस तरह से मॉडिफाई करते हैं तो हम एक बेहतर मार्जिन ले सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड चीज़ इंपॉर्टेंट है वो आपके सप्लायर के साथ रिलेशनशिप इंपॉर्टेंट है। देखें, अगर तो आप शुरू में ही जाके इतनी निगोशिएशन स्टार्ट कर देंगे ना, इतनी बार्गेनिंग स्टार्ट कर देंगे तो आपके वो रिलेशनशिप बिल्ड नहीं हो सकते सप्लायर के साथ। आप अच्छी प्रोडक्ट देखें, अच्छे मार्जिन वाली प्रोडक्ट देखें, इस तरह से उसको रिसाइज करें, उसको मॉडिफाई करें कि आपको उसमें मार्जिन की गुंजाइश हो। आप लड़े ना शुरू में जाके सप्लायर से, क्योंकि जो सप्लायर के साथ रिलेशनशिप होते हैं ना, ये आपको बहुत हेल्प आउट करते हैं, एक आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी में, ठीक है, एक बाद में कैश फ्लो को मेंटेन करने में। अमेज़न के ऊपर जब आपकी प्रोडक्ट चल जाती है तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होता है वो कैश फ्लो की मेंटेनिंग का होता है। तो अगर तो आपके सप्लायर के साथ अच्छे रिलेशनशिप बने हुए हैं तो फिर आप अपने अपफ्रंट चार्जेस को थर्टी परसेंट से टेन परसेंट पे कर सकते हैं, इवन ज़ीरो परसेंट पे भी कर सकते हैं। अगर आपको दो तीन बार सोर्सिंग आपने कर लिया और आपने उससे अच्छा ताल्लुक बना लिया है तो अब आप उसको ज़ीरो परसेंट पे भी कर सकते हैं। उससे ये होता है कि आपके पास पेमेंट आने और पेमेंट करने का जो टाइम पीरियड होता है वो बहुत कम हो जाता है। तो इसलिए ये चीज़ ज़रूर माइंड में रखें कि आपने जब भी निगोशिएशन करनी है तो आपने लड़ना नहीं है सप्लायर के साथ। आपने ये ना हो कि वो तंग आके आपको प्रोडक्ट से वो जो इन्वेंट्री तैयार करेगा वो उसमें डिफेक्ट्स होंगे। आप कितनी बार इंस्पेक्शन करवाएंगे, आप एक बार करवाएंगे, दूसरी बार करवाएंगे, आपके इंस्पेक्शन ही के उतने चार्जेस लग जाएंगे जो आप स्टार्टिंग में पे करने से डर रहे थे ना। तो इसलिए बेहतर यही है कि आप अच्छी प्रोडक्ट देखें और उसके बाद सप्लायर से प्रोफेशनल वे में निगोशिएशन करें, ज़रूर करें, प्रोफेशनल वे में करें, प्रोफेशनल रिलेशनशिप बिल्ड करें, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो वो आपको हेल्प आउट कर सके। प्रॉफिट सोर्सिंग में होता है, सेलिंग में नहीं होता है, और किस तरह से हमने अपने प्रॉफिट को ज़्यादा करना है ये चीज़ हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमने सप्लायर्स को कांटेक्ट किस तरह से करना है। सप्लायर्स को कांटेक्ट करने के बेसिकली दो तरीके होते हैं। एक आप आर एफ क्यू के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं और सेकंड वे में आप alibaba alibaba के ऊपर जाके लिस्टिंग्स को सर्च करके खुद उन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोनों एक्सप्लोर कर लेते हैं। आर एफ क्यू सेंड करने के लिए आप सिंपल गूगल पे लिखें आर एफ क्यू alibaba, जो R F Q dot alibaba dot com site है इसको ओपन कर लें, ठीक है। यहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ेगा डेफिनेटली अपनी alibaba की आईडी से, और, और उसके बाद आप simple submit R F Q पे क्लिक कर लें। सबमिट आर एफ क्यू पे क्लिक करने के बाद आपको डिटेल्स फिल करनी पड़ेंगी। Let's suppose यहाँ पे हम प्रोडक्ट का नाम ऐड कर सकते हैं, बैम्बू स्टीमर। उसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, सोर्सिंग टाइप सेलेक्ट करेंगे, आप कस्टमाइज प्रोडक्ट चाह रहे हैं या नॉन कस्टमाइज प्रोडक्ट चाह रहे हैं, और उसके बाद सोर्सिंग पर्पस डिफाइन करेंगे, आप रिटेल में सेल करना चाह रहे हैं, क्वांटिटी लिखेंगे, ट्रेड टर्म्स लिखेंगे। अच्छा, ट्रेड टर्म्स यहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ट्रेड टर्म्स में सब तीन इंपॉर्टेंट होती हैं, एक एफ ओ बी, एक ई एक्स डब्ल्यू और एक डी डी पी, जो आपको वी ए में एज अ वी ए आपको इस्तेमाल करनी पड़ेगी और आपको बताना चाहिए। F O B basically F O B के अंदर जो सप्लायर होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि वो आपकी इन्वेंट्री को ड्रॉप करेगा नियरेस्ट चाइना पोर्ट पे, ठीक है। जो भी उसको चाइना के नियरेस्ट पोर्ट होगी वहाँ पे वो ड्रॉप करेगा और वहाँ से आपका जो फ्रेट फॉरवर्डर है वो इन्वेंट्री को पिक करके यूएस में आपके वेयर हाउस में ड्रॉप करेगा। सेकंड होती है X W term. X W term में बेसिकली सप्लायर रिस्पॉन्सिबल होता है जस्ट आपकी इन्वेंट्री को तैयार करने में, आपकी इन्वेंट्री को तैयार कर देता है और जो आप उसकी वर्कशॉप होती है, जो उसकी यूनिट होता है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होता है, वहीं पे वो उसको बस तैयार करके रख देता है। सब फ्रेट फॉरवर्डर जिससे आपने बात की होती है वो सप्लायर की उस जगह से जाके, सप्लायर की प्लेस से जाके वो इन्वेंट्री उठाता है और फिर यूएस के वेयर हाउस में उसे ड्रॉप करता है। थर्ड जो इम्पोर्टेंट होती है वो इसमें डीडीपी होती है। डीडीपी में बेसिकली सप्लायर ही रिस्पॉन्सिबल होता है कि वो आपकी इन्वेंट्री को पहले तैयार भी करेगा, ठीक है, और उसके बाद वो जाके यूएस में उसको ड्रॉप भी करेगा, ठीक है। तो ये अगर आप यहाँ पे क्लिक करें तो आगे भी आ, सारी इसकी डिटेल्स आती हैं, आप इधर से भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे बजट डिफाइन कर दें, colour, material, certification if required, आप फीचर जो जो आप ऐड करना चाह रहे हैं, और डिटेल्स में फिर आप एक बार फिर से आपने नो डाउट ऊपर सारी चीज़ें इंडिविजुअली मेंशन कर दी हैं, लेकिन स्टिल आप अपने रिक्वायरमेंट्स की का एक पैराग्राफ बना लें। I need this this product with this qualities, सारी क्वालिटीज़ उसमें मेंशन कर दें। तो सोशल लिस्टिंग में हमने उसके पॉइंट्स सेपरेट किए हैं कि ये होने चाहिए और ये नहीं होने चाहिए, वो मेंशन करके आप यहाँ पे अटैचमेंट्स में अपने किसी कंपेटिटर की इमेजेस अटैच कर सकते हैं, ठीक है, क्वालिटी शो करने के लिए, और यहाँ से आप उसको सबमिट कर दें, ठीक है। जब आप सबमिट कर देंगे तो within one to two days, Saturday Sunday के अलावा, सैटरडे संडे को नॉर्मली सप्लायर नहीं इतना रिस्पॉन्स करते, लेकिन वीक डेज में within one to two days आपके पास 15 से 20 प्रपोजल आ जाएंगे, बल्कि उससे भी शायद ज़्यादा ही आ जाएं। सप्लायर आपको कॉन्टैक्ट करते रहेंगे विद their other products, वो प्रोडक्ट्स की स्पेसिफिकेशन, यानी जितने भी उनके पास इससे मिलती जुलती चीज़ें होंगी वो आपको उस पर कॉन्टैक्ट करना शुरू कर देंगे। अब आपने ये देखना है कि एक कौन सा सप्लायर मोस्ट जिसके पास सबसे ज़्यादा ये मिलती जुलती प्रोडक्ट है, जो आपकी क्वालिटीज़ जो आपको चाहिए, जो स्पेसिफिकेशन आपको चाहिए वो मीट कर रही हैं, उससे आपने फिर फर्दर बात करनी स्टार्ट कर देनी है। सेकंड तरीका ये होता है कि आप सिंपल alibaba पे जाएं और वहाँ पे बैम्बू सिमर सर्च कर लें। अब जब आप यहाँ पे बैम्बू सिमर सर्च करते हैं तो आपको काफ़ी लिस्टिंग शो होना शुरू हो जाती हैं। इसके अंदर जो चीज़ें आपने देखनी है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे पहली चीज़ वेरीफाइड सप्लायर होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप यहीं लेफ्ट साइड से ही चूज़ कर लेते हैं ताकि आपको कोई भी अनवेरीफाइड सप्लायर शो ही ना हो। सेकंड चीज़, उस सप्लायर के पास ट्रेड इंश्योरेंस ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि चाइना में बहुत फ्रॉड होते हैं, सप्लायर्स बहुत फ्रॉड करते हैं, तो आपने मेक श्योर करना है कि उसके बाद ट्रेड इंश्योरेंस हो, ताकि वो ताकि अगर कोई भी अल्लाह ना करे कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी इशू होता है, तो आप उसे क्लेम कर सकें। उसके बाद आपने जो चीज़ देखनी है उसमें रिव्यूज़ देखने हैं और नंबर ऑफ़ हार्ट्स देखने हैं। अब जैसे इस इस सप्लायर के पास तीन हार्ट्स हैं लेकिन इसके रिव्यूज़ सिर्फ तीन है, तो मैं इसको इतना प्रेफर नहीं करूँगा, लेकिन स्टिल रेट्स के लिए मैं इसको कॉन्टेक्ट ज़रूर कर लूँगा। इसके पास दस रिव्यूज़ हैं, दो हार्ट्स हैं और फोर पॉइंट नाइन एक, एक की रेटिंग है, सो इसको भी मैं इतना नहीं देखूंगा। इसके बाद सेवनटीन रिव्यूज़ हैं, ट्वेल्व ईयर्स का इसका एक्सपीरियंस भी है और तीन हार्ट है, तो इसको मैं कॉन्टेक्ट करूँगा। इसके पास नेक्स्ट, पता नहीं ये ऊपर क्यों जा रहा है बार बार, एनीवे इसके पास इससे जो नेक्स्ट है उसके बाद आठ ईयर्स का एक्सपीरियंस है और रिव्यूज़ उसके पास शायद नहीं है कोई भी। खैर ये देखें दस साल का एक्सपीरियंस है, छः रिव्यूज़ हैं, पाँच इसके पास हार्ट्स हैं, तो इसको मैं कांटेक्ट करूँगा। इसके पास फोर्टी थ्री रिव्यूज़ हैं, इसको मैं कांटेक्ट कर सकता हूँ। इसका 57 रिव्यूज़ हैं, इसको कांटेक्ट करूँगा। इसके 20 रिव्यूज़ हैं, अच्छे खासे हार्ट्स हैं, इनको मैं कांटेक्ट करूँगा। इस तरह से मैं ऑलमोस्ट 15 से 25 सप्लायर्स को कांटेक्ट करूँगा, उनसे फर्दर बात करूँगा, उनसे फर्दर अपनी क्वालिटीज़ डिस्कस करूँगा और अगर मेरी उनमें से किसी से भी बात हो जाती है तो उसके साथ मैं प्रोसीड करूँगा। यहाँ पे एक चीज़ मैं जो मेंशन करना चाहूँगा वो कॉन्ट्रैक्ट है। जब भी आपने किसी प्रोडक्ट की sourcing करनी है तो कॉन्ट्रैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने कॉन्ट्रैक्ट ज़रूर करना है और कॉन्ट्रैक्ट आपने इस तरह से करना है जो क्लेमेबल भी हो। आपने अपने ब्रांड नेम से, अपनी कंपनी नेम से या किसी भी प्रोफेशनल डिटेल्स के ऊपर वो कॉन्ट्रैक्ट करना है। जितनी प्रोडक्ट की डिटेल्स हैं वो सारी उसमें मेंशन करनी है। जो जो उस आपने सप्लायर को बोला है कि ये ये पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर फोकस करना है और ये पॉइंट्स हैं जिनके जो नहीं होने चाहिए, वो सारे उसके ऊपर मेंशन करने हैं, ताकि अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है, किसी भी किस्म का इशू होता है तो आप उसको क्लेम कर सकें। अदरवाइज़ अगर आप सिंपल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते तो बहुत से ऐसे केसेस होते हैं जिसके अंदर आपको ट्रेड इंश्योरेंस भी आपके लिए कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि आपने जितने भी बातें की होती हैं वो ऑफ द रिकॉर्ड होती हैं या वो इनएडमिसिबल होती हैं। वो ट्रेड इंश्योरेंस के लिए इतनी होती नहीं है कि वो आपको रिफंड करवा सकें या कुछ भी करवा सकते हैं। तो वहाँ पे बहुत चांस होता है कि सप्लायर फिर आपके साथ फ्रॉड कर सकेगा या कुछ भी कर सकेगा। तो इस वजह से आपने ये ज़रूर मेक श्योर करना है कि आप जिस भी सप्लायर से फाइनल करें, आपने कॉन्ट्रैक्ट ज़रूर करना है उसके साथ।